नमस्कार बहुत स्वागत है आपका उत्पन्ना एकादसी इस एकादसी का ब्रत रखने से मनुसी के पिछले जनम के पाप भी नश्ट हो जाते हैं और उत्पन्ना एकादसी ब्रत के प्रभावसे जातक को संतान का सुख्य, आरोग्य और जन्म मरन के बंधन से मुक्ति मिलती है उत्पन्ना एकादसी के ब्रत से अगर आप एकादसी ब्रत की सुरूआत करें तो सर्वोत्तम मानी जाती है सुमूर्थ क्या है? 19 नवंबर को सुबह 10 बच कर 29 मिनट से 20 नवंबर को सुबह 10 बच कर 41 मिनट तक एकादसी तिथी रहेगी और एकादसी के ब्रत का पारण 21 नवंबर को सुबह 6 बच कर 40 मिनट से सुबह 8 बच कर 47 मिनट के बीच किया जाएगा और ब्रत आप 20 नमंबर को रखेंगे ब्रत के लियम करें यानि कि आपको दस्मी से ही करना चाहिए और साथ तरह के अना जिसमें गेहूं, उरद, मूं, चना, जो, चाबल, मसूर की दाल नहीं खानी चाहिए और इन साथो धानी की पुजा एकादसी की दिन की जाती है भगवान सूरी को जल और पित करने से कुंडली के हर गरह यानि की सारे के सारे गरह मजबूत हो जाते हैं वैसे तो भारती संस्कृती में देपताओं का पूजा पाट का महत्व है और सास्त्रों के मुताबिक देपताओं की संख्या 33 कोटी है लेकिन जो देपता दो हैं वो प्रमुख है जो पिर्थवी पर हर रोज दिखते हैं यानि सूरे और चंद्रमा तो हमारे पौरानिक समय से ही सूरे और चंद्रमा का पूजा करने का विधान है तो सूरे को जल अगर आप अरपित करते हैं तो उसके फाइदे क्या हैं और रभी बार के दिन अगर आप खास कर अरपित कर रहे हैं तो क्या डाल कर अरपित करें कि जीवन के हर छेतर में तरक्की मिले देखिए भगवान सूरी को जब आप अरपित करते हैं जल तो आपकी आँखें स्वस्तरती जल देते समय हैं अगर आप जल पात्र को सिर के सामने रखें और गिरते वे जल से आप अगर सूरी को देखें तो नेतर की जो दोस होते हैं वो समाप्त हो जाते हैं अगर आपकी जन्म कुंडली में सूरे लगने से बार में या दूसरे घर में हो तो आँखों की परेसानी होने की संभावना होती है इसलिए सूरे को जल रोज आप अरपित करें लेकिन सूरे को जल अरपित करने से आपकी नोकरी में भी उन्नती होती है आपका confidence वरता है आपक सूरे में अधिकारी का कारक माना गया है तो सूरे को जल देने से आपके हर छेतर में आपकी तरक्की होती है और कुंडली के हर एक भाव प्रवल रूप से मजबूत हो जाते हैं लेकिन सूरे को जल अरपित करने का सही तरीक है कौन सा लोटा यूज करेंगे ये भी सवाल है देखिए लोटा तो वैसे आप कामबा के यूज करें तो बहुत अच्छा नहीं तो आप पीतल का लोटा भी यूज कर सकते हैं लोटे में विसेश बस्तुएं डाल कर अगर इस दिन भगवान सूरे को विसेश तरीके से जल और पित किया जाए तो आपकी हर मनो कामना भी प बताएंगे कि जब आप सूरे का तांतरिक मंतर का जब करते हैं सूरे को जल देते समय तो उसके विसेश फायदे आपको कैसे मिलते हैं और जीवन की समस्त मुस्किलों से आप कैसे आसानी से बाहर आ जाते हैं और साथ ही अगर आप वो मंतर तांतरिक मंतर ना पढ़ें तो गयतरी मंतरू पढ़ सकते हैं आप ओम आधित्याय नमह का जब और किसी को पता है और और आप कोई ये मंतरा पढ़े, पर पढ़े जरूं, क्योंकि मंतर में जो सकती है, वो आपको जीवन के कठिनाईयों से बाहर निकलने में मदत करेगा वैसे ओम ग्रिनी सुरिय नमः इसमन्त का भी जब कर सकते हैं या फिर गैतनी मंत्र आम भूर भूहँ स्वहत तत्सवितुरुबरे नमभर्गो देवस्य दीमही द्योयोनः प्रचोद्याः इसका भी कर सकते खड़े होकर रोज 27 वर कायतरी मंत्र पढ़े तो जीवन में कस्ट ही नहीं आएगा अगर ग्रहों की बुरिचाल से कस्ट आ भी जाए तो भगवान की किरपा से वो आपके हाथ पकड़कर आपको कस्टों से बाहर निकाल लेंगे आपको तमाम परिसानियों से मुक्ति दिला देंगे बस एक बार सुर्य के सरण में आकर तो देखिए क्योंकि वो कुंडली के हर दुरियोगों को समाप्त कर देते हैं क्योंकि सुर्य राजा हैं ग्रहों के सुर्य का मंत्र बोले ओम एही सुर्य सहस्तरांसो तेजो रासे जगत पते अनुकंपे माम भक्तिया ग्रहनार्थ दिवाकर इस मंत्र का जब करके सुर्य को जलर पित करे इसके बाद सीधे हाथ की अंजुरी में जल लेकर अपने चारों और छिड़के फिर जहां पर आप ख खड़े होकर हनुमान चालीसा पड़े लेकिन अगर पित्री दोस हो तब तब पित्री देवों के निमित उनको प्रसंद करने के लिए लोटे में सुर्य को जलर पित करने के बाद एक लोटा जल में एक चुटकी काला तिल डालकर आप दक्षिन दिसा की तरफ पित्री संतुष्ट होंगे और उनको जो वो जिस चीज की चाहत से आपके पास आए हैं उनको त्रिप्ति मिलेगी और आसिरवाद बर्सा कर ही जाएंगे अगर आपका पैसा किसी ने ले लिया है कहीं फस गया है कोई वापस नहीं कर पा रहा या फिर आपका पैसा कहीं ब्लॉक है आप चाहते हैं कि आपका पैसा आपको मिल जाए तब जब भगवान सुरी को जलर पित करें तो रभी बार के दिन से सुरू करके अगर आप महिला ह हैं तो लगातार 27 दिन एक परक्रिया करना है जल में 11 लाल मिर्च के बीज या फिर एक चुटकी लाल मिर्च के बीज डाल कर अरपित करें भगवान से प्रात्ना करें सिग्र धन प्राप्ति के लिए अगर मंगल कमजोर हो तो जल में सककर या फिर गुर डाल कर अरपित करें तो आपका मंगल बेहतर होता है जीवन में कस्ट कम होते हैं सत्रू बिरोधी ज़्यादा परेसान करें आपको लगे कि सत्रू बहुत ज़्यादा परेसान कर रहे हैं तब जल में लाल गुढ़ हल के पुस्प डाल कर सूरी को अरपित करें तो सत्रू बिरोधी सांथ हो जाते हैं अगर बैबाहिक जीवन में समस्या है या फिर आपका वि करने के लिए जब सूरे को जल अर्पित करें तो उसमें स्याही डालकर अर्पित करें जादा नहीं दोबुन डालकर अर्पित करें तो पढ़ाई लिखाई में मन भी लगेगा और आपका खुब तेज बढ़ेगा जोतिस में इन चीजों का पालन करने से जीवन के कस्ट कम होत और जल अर्पित करते समें गायतरी मंद्र का जब कीजिएगा आप चाहें तो इसमें एक चुटकी अक्षत भी डाल सकते हैं जब जीवन में लगे कि कस्ट ज्यादा हो रहा है जीवन में आप चाहते हैं कि सभी ग्रह आपके अनुकूल ही फल दे सभी ग्रह को प्रसंद करने क की बजाए अगर आप सिर्फ सूरे की अराधना करें तो आपका भागे उद्य होने लगता है कुछ लोगों के ग्रह दोस खराब होने के कारण जीवन भर उन्हें दुर्भागे का सामना करना पड़ता है और कड़ी मेहनत करने के बाद भी सफलता नहीं मिलती तो रभी वार के दिन नो गरहों के अधिपती हैं जो सूरे उनका ही दिन है और इस दिन छोटा सा परियोग जरू करें वैसे इस दिन तंत्र सास्तर में धन प्राप्ति के लिए एक राम बान उपाय बताया गया है जो कि आपके जीवन के जो दुर्भागे हैं उनसे चुटकारा आपको द ग्रिनी सुरिया नमा 108 बर जब करें और अपने सामने की स्टील या चांदी के बरतन में आप जल में थोड़ा सा दूर डालकर रखिए जब मंत्रे 108 बर पूरा आप जब लें फिर आप उस जल को भगवान सुरी को अरपित कर दें तो ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं रविवार के दिन गुड का सेबन जरूर करना चाहिए और मचली का सेबन भूल कर भी नहीं करना चाहिए अगर उतना ना भी कर पाएं तो सिर्फ एक लोटा जल जल में एक चुटकी हल्दी या फिर रोली डालें इसके साथ एक चुटकी अक्षत काला तिल थोरी सी मीठी ब लोटा है तो लोटे में मीठी बस तुन डालकर हाथ में लेकर अर्पित कर दें और फिर जल अर्पित करें तो उत्तम रहेगा लेकिन अगर आपकी कुंडली में कैसा भी दोसों उससे मुक्ती पाने के लिए एक और छोटा सा परियोग आप कर सकते हैं इस पित्तरी एकादस होगा और इसको आप अपने उपर से तीन बार उल्टे हाथ में रखकर वार ले और पीपल के पेड़ के नीचे जाकर रख दे और साम में एक दिया जरूर पीपल के नीचे जलाईएगा और बिना पीछे मुड़े अब घर आ जाए आपके जीवन से हर कस्ट हर बाधाएं द नहीं खाएं तो अच्छा है अगर कुंडली में सुर्य से बनने वाले राजयोगों तो रवी बार के दिन अधरक और सरसों के तेल का सेवर ना करें वैसे सुर्य देव का सबसे जो सरल मंत्र है ओम घ्रिनी सुर्य आदित्या उसका भी जब कर सकते हैं फिलाल भी दालेंगे जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हरहर महादेव जड़ेंगे